गणित और विज्ञान में सफल होते हैं इन चार आश्यवाले, कठिन से कठिन सवालों को भी करते हैं चुपकी महथ। नमस्कार मैं हूं सिंदन और आप देख रही हैं, नेक्स महीं कूचर कूचर। गणित और विज्ञान दो ऐसे विशे हैं, जो कहीं विध्यार्थियों को समझ में असानी सभूना होते हैं। इन विश्यों में महारत हासिल करने के दिए विध्यार्थियों को जीत, तोड, महनत करने पड़ पर दो हैं। यहां इन राश्यों के बच्चे गणिक और विध्यान को बहुत समझने लगते हैं और जैसे जैसे ही शिक्षा दुहन करते जाते हैं, वैसे वैसे भी इनकी पकड इन विश्यों पर मजबूत होने लगते हैं सबसे पहले बात करते हैं मिखम राशी देखिए यह राशी बुद्ध के स्वामित के वाली है और बुद्ध को तार्फिक शम्ता और बुद्धी का कारत में हमाना गया है इसलिए मिखम राशी के लोग गणित और विज्यान को समझने में सब के आगे बते हैं अंको के साथ इनका नाता बहुत अच्छा होता है अगर ये मेहने जारी रखते हैं तो गणित और विज्यान का आपस में संबंध है इसलिए गनित के साथ इज्ञान के शेत्र में भी इनको उपलगती है, इसके साथ ही आयटी शेत्र में भी इस राशी वालों को सफ़लगा, इस सरूर प्राप्ती है महीं दूसरी राशी है कन्य राशी, यहां कन्य राशी के स्वामी ग्रह भी गुद्देवी है इस राश्री वालों को भी अंकों की दुनिया में विहत लगाता है जिन सवालों का जवाब दूँने में बाकी विध्यारती दूंतो लगा देते हैं उनको भी ये मिंटों में सॉल्व कर सकते हुआ यहाँ इन्हें बले ही बाकी वुष्यों को समझने में समय लगे लेकिन जब बात आती है गणिक और विध्यान की तो इस सब से आगे की कतार में आपको तुटकते हैं अब बात करते हैं तीसरी राशी यानि की बिक्षिक राशी वाले जाते हैं देखिए मंगाई द्रहके स्वामित्व वादी विक्षिक राशी वाले बूर विश्यों को समझने में काफी अच्छे माने जाते हैं इसलिए इनकी पकड़ भी गणित और विज्ञान पर अच्छे होती है भले ही इन विश्यों को समझने में थोड़ा समय इनको लगता है लेकिन एक बात जब ये अंगों के कमंदर में कूट जाते हैं तो तेरना खुड़ विक्षिक रहे गणित और विज्ञान के शेत्र में इस राशी के लोग आपको प्रिसर्च करते हुए भी दिखाई देगी को मिल सकते हैं महीं अगली राशी है कुम्भराशी जी हाँ ये दिबात करें कुम्भराशी की ज्यातकों की तो कुम्भराशी की लोग भावनाओं से ज्यादा तर्कों को एहने दिखे हैं और इनका यही गुन इन्हें गणित और विज्ञान की और आकर शिद्धी करता है कुम्भाशी वाले घंटों तक एक जहाँ पर बैठकर कार्य करने वाले होते हैं जो एक विज्ञान और गणित की विध्यार्थी के लिए पेवाखिया वर्षण है इनके काग्रता इन विश्यों में इन्हें शीर्ष तक कुमचा सकती है हाला कि छोटी कक्षाओं में शाष्ट के लोग गणित से परहेज करते हैं आपको ये देखा जा सकता है जहां लेकिन जैसे जैसे इनकी समझ बढ़ती है ये इस विश्यों में महारत हासिल करने लगते है ये आपका भी गणितर विज्यान में इंप्रेस्ट है रूची है तो कॉमेंट करके सब्सक्राइब बताइएगा तो लाइक लिए इतना ही है ऐसी ही और चानकारियों के लिए आप देखते हैं ये नेक्स्ट्राइन स्पीश्यों सब तब के लिए दूनेवादे